सब्सक्राइब कीजिए magic health tips channel को हेल्थ वीडियोस की सबसे सही और सच्ची जानकारी के लिए। दोस्तों, यदि आपके testicles, जिसको कि हम अंडकोश भी बोलते हैं, उसमें दर्द है या फिर सूजन है या फिर वो छोटा बड़ा हो गया है, तो फिर ये वीडियो आप ध्यान से देखिए और वीडियो में बताए गए उपाय को आजमाइए, आपकी जो समस्या है वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। दोस्तों, मैंने इस रोग से रिलेटेड पहले भी कुछ वीडियोस डाले हुए हैं जिससे कि लाखों लोगों को फायदा हुआ है, लेकिन ये जो रोग है इसके जो इलाज है, इसमें जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात होती है उसको लोग थोड़ा नज़रअंदाज कर देते हैं, जिसकी वजह से कई कई बार उनको फायदा नहीं भी होता है। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए और जो सावधानियां आपको बताई जाए उसको भी ध्यान में रखना है आपको, और जो उपाय आपको बताया जाएगा उसको ध्यान से देखना है, जो पॉइंट बताया जाएगा उसको भी ध्यान से देखना है और उसी प्रकार से आपको करना है। दोस्तों, इस उपाय को करने से पहले आप अपने testicles को चेक कर लीजिए कि आपको तकलीफ राइट साइड में है या लेफ्ट साइड वाले testicles में है। जिस साइड के भी बाउल्स में आपको तकलीफ है, जिधर सूजन हो गई है, जिधर दर्द है या फिर गांठ पड़ गई है, तो उस साइड हम जो हम लोग जो भी उपाय करेंगे वो उसी साइड में करेंगे। अगर लेफ्ट साइड में होगा तो हम सारे उपाय लेफ्ट हैंड में या फिर लेफ्ट लेग में करेंगे, और अगर राइट साइड में होगा तो हम सारे उपाय राइट हैंड में या फिर राइट लेग में करेंगे। दोस्तों, इस उपाय में जो पॉइंट है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जब आप इस कलाई के पास ऐसे टटोल के देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक नस भी प्रतीत होगा और थोड़ा सा जब आप दबाएंगे तो थोड़ा दर्द भी लगेगा। दर्द है इसका मतलब यह है कि आपके testicles में प्रॉब्लम है, उसकी वजह से ही आपको यहाँ पर दर्द है। तो इस जहां पर भी आपको दर्द होता है वहां पर आप अपने पेन की सहायता से इस पॉइंट को ऐसे करके बना लेंगे। दोस्तों, जो पॉइंट होता है वो बिल्कुल मटर के दाने के बराबर पॉइंट होता है। तो पॉइंट ध्यान से देखिएगा और इस प्रकार से अपना पॉइंट बना लीजिएगा। ये पॉइंट इसलिए मैं आपको निशान लगाने के लिए बोल रहा हूँ ताकि आपको आगे भी जब अगर दबाना पड़े तो फिर आपको आसानी से आप वहां पर दबा सकें। तो ऐसे करके टू फिंगर नाप लीजिएगा और फिर यहाँ पर ऐसे करके दबाइएगा। एक मिनट तक दबाना है आपको। और दबाव एकदम फर्म होना चाहिए और हथेली जो होगी वो बिल्कुल खुली होगी। इसको ऐसे करके मोड़िएगा नहीं, मोड़िएगा तो फिर वहां पे नस में आपको यहाँ पर जहां पे दबाया है आपने वहां पर आपको दबाव पड़ने लगेगा। तो ये जो हथेली है वो खुली होनी चाहिए और ऐसे करके आपको दबाना है। एक मिनट तक दबाना है और उसके बाद इसको छोड़ देना है। ध्यान आपको इस बात का रखना है कि राइट साइड में रहेगा तो राइट साइड वाले हैंड में दबाएंगे और लेफ्ट साइड में रहेगा तो लेफ्ट साइड वाले हैंड में दबाएंगे। इस पॉइंट पर दोस्तों आपका ये है अंगूठा और ये है आपकी तर्जनी उंगली, इसके बीच का जो ये मांसल भाग है, यहाँ आप देख रहे हैं, ये जो मांसल भाग है यहाँ पर आपको प्रेस करना है।
अपने अंगूठे और दूसरे जो उंगलियां हैं उसकी सहायता से यहाँ पे ऐसे पकड़ लें। बिल्कुल यहाँ मांसल भाग से आपको प्रतीत होगा। जैसे ही आप इसको दबाएंगे आपको बहुत तेज दर्द होगा। आपको यहाँ पर तब तक दबाना है जब तक कि आप इसको बर्दाश्त कर पाए। थर्टी सेकेंड्स तक आपको यहाँ पर भी प्रेस करना है और फिर इसको रिलीज कर देना है। यहाँ पर फिर आपको क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज धीरे धीरे मसाज देनी है। दोस्तों हाथ में एक्सरसाइज करने के बाद आपको अपने पैरों पर आना है। पैरों में जो आप ये वाली हड्डी देख रहे हैं, अंगूठे की सीध में जो ये वाली अंगूठी हड्डी होती है अंदर की साइड वाली, इसके सीध में आपको यहां से दो अंगुल ऐसे नाप लेना है और यहां पर बिल्कुल यहां पर आपको प्रेस करना है थर्टी सेकेंड्स तक। यहां पर भी दोस्तों उतने ही प्रेशर से हम प्रेस करेंगे जितना कि हम बर्दाश्त कर पाए। यहां पर भी आपको थर्टी सेकेंड्स तक प्रेस करना है और फिर इसको रिलीज कर देना है। और उसके बाद इसमें क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज ऐसे करके मसाज देनी है। दोस्तों अगला जो पॉइंट है वो आपके पैर में है। पैर में जो ये छोटी वाली उंगली देख रहे हैं, इसके बाहरी तरफ में ये हड्डी है और इसके बीच में ये गड्ढा है। गड्ढे में दोस्तों जब आप टटोलेंगे तो आपको थोड़ा सा दर्द सा लगेगा। इस जहां पर भी आपको हल्का दर्द सा लगेगा वहीं पर आपका पॉइंट है। आप चाहें तो इसको पेंसिल या पेन की मदद से यहाँ पर निशान बना सकते हैं ताकि आपको पॉइंट याद रहे। तो फिर इसी गड्ढे पर आपको अपने अंगूठे की मदद से ऐसे करके दबाना है। दोस्तों इस पॉइंट पर भी हम एक मिनट तक दबाएंगे। ध्यान रखिएगा, राइट साइड होगा तो राइट साइड वाले पैर में दबाइएगा और लेफ्ट साइड में तकलीफ होगा तो लेफ्ट साइड वाले पैर में आपको दबाना है। यदि आपका एक बार में ठीक नहीं होता है तो आप इसको सुबह और शाम सात से दस दिन तक कीजिए, आपकी जो समस्या है वो पूर्णतः ठीक हो जाएगी। जो आपका दर्द है, सूजन है या फिर जो गांठ बन गई है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अब दोस्तों आपको कुछ सावधानियां भी बरतनी है जो कि मैं आपको बताने जा रहा हूं, उसको भी आपको ध्यान से देखना है और उन सावधानियों को भी करना है। दोस्तों जो उपाय आपको बताया गया है इस उपाय में सावधानियां भी आपको कुछ रखनी है। पहली जो सावधानी है वह यह है कि आपको जिस पॉइंट पर बताया गया है आपको उसी पॉइंट पर दबाना है और उतने ही देर तक दबाना है जितना देर तक कि आपको इस वीडियो में बताया गया है। इसके बाद जो दूसरा आपको सावधानी आपको रखना है दोस्तों वो ये रखना है कि जब आप बहुत ज़्यादा थके हुए हों या कोई काम करके पसीने से लथपथ हो गए हो और आपका जो हार्ट बीट है वो बहुत ज़्यादा तेज हो, तो ऐसे समय में आपको ये उपाय नहीं करना है। जब तक कि आप नॉर्मल कंडीशन में नहीं आ जाए तब तक आपको ये उपाय नहीं करना है।
दोस्तों, इसके अलावा यदि आप भूखे हैं तो भी आपको ये उपाय करने से पहले थोड़ा सा खा लेना चाहिए। और बहुत ज़्यादा जब आप भोजन कर लेते हैं, लंच या डिनर, उसके तुरंत बाद इस उपाय को नहीं करना है। कम से कम एक घंटे के बाद आपको ये उपाय करना है। दोस्तों, इसके अलावा यदि आप कोई दवा का सेवन कर रहे हो, कोई भी तरह का मेडिकेशन आप ले रहे हो, तो उस दवा को इस्तेमाल करने के कम से कम दो से तीन घंटे बीत जाने के बाद आपको ये उपाय करने हैं। इसके अलावा यदि आपने स्नान किया है, खासकर गर्म पानी से स्नान किया है, तो उसके आधे घंटे बाद आपको ये उपाय करना है। साथ ही दोस्तों, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि जिस भी पॉइंट पर आपको दबाने के लिए बताया गया है उस पॉइंट पर कोई जख्म नहीं होना चाहिए या फिर वहां की कोई हड्डी नहीं टूटी होनी चाहिए। अगर ऐसा आपके साथ है तो कम से कम उस जख्म को मिट जाने दें, खत्म हो जाने दें, या फिर वो हड्डी जब जुड़ जाए तभी आपको ये उपाय का इस्तेमाल करना है। बस दोस्तों, ये कुछ सावधानियां हैं जिनका कि पालन आपको इस उपाय को करने के दौरान रखना है, जो कि बहुत ही आसान सी सावधानियां, इसको आप बड़ी आसानी से रख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आप जो पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं उन पॉइंट्स पर आप सही से आप वीडियो देखें। अगर एक बार समझ में ना आए तो दोबारा देखें और उसी पॉइंट पर दबाएं जिस पॉइंट पर आपको बताया जाए। दोस्तों, इसके अलावा आपको और कुछ नहीं करना है। ये बड़ा ही आसान सा उपाय है, इससे आपकी समस्या जो है बहुत ही आसानी से ठीक हो जाएगी। आप इस उपाय को करके देखिए। कुछ लोगों का तो एक बार में ही ठीक हो जाता है और कुछ लोगों को थोड़ा टाइम भी लगता है। ऐसे केसेस में आपको सात से दस दिन तक इस उपाय को करना पड़ेगा। बड़ा ही आसान सा उपाय है, एक से दो मिनट लगता है इस उपाय को करने में और आपकी जो समस्या है वो बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी।